Hey guys, welcome to our channel learning programming way. ये CSS ट्यूटोरियल का नाइन्थ वीडियो है। तो गाइस इस वीडियो हम देखने वाले हैं css की हाइट एंड विड्थ। गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जब भी आप कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उसमें जो भी वेब पेजेस होते हैं उसमें आपको कोई भी कंटेंट लेते हैं तो उसमें हाइट विड्थ उसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। किसको कहाँ, किस वर्ड को आपको कहाँ पे रखना है, उसकी हाइट लेंथ सारी चीज़ें उसमें आपको ध्यान देना पड़ता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको उसको ध्यान में रखना है। तो आइए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने सबलाइन टेक्स्ट एडिटर ओपन कर लिया और यहाँ पे फाइल को मैंने सेव कर दिया height dot H T M L नाम से। और यहाँ पर मैंने एच वन टैग ले लिया, ठीक है। एक डिव टैग लिया, उसमें क्लास डाल दिया डी वन, जो कि पहला डिव टैग है। इसके अंदर मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, सॉरी एक, एक कुछ पैराग्राफ मैंने इसमें कॉपी कर दिए हैं और फाइल का कंट्रोल एस करके फाइल को सेव कर दिया है। इसको मैं यहाँ आकर रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं जैसे रिफ़्रेश हुआ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें आ चुकी हैं। थोड़ा सा इसको मैं हल्का सा जूम कर देता हूँ, तो यहाँ पर जूम करने के थोड़ा सा इसको मैं कम कर देता हूँ। तो इसके बाद अब हम देखेंगे कि किस तरह से इसकी हाइट और विड्थ को कम करते हैं। यहाँ पर आप आएंगे और यहाँ पर लिखना है आपको हेड टैग के अंदर स्टाइल लिखना है। स्टाइल शीट यहाँ पर लिखने के बाद यहाँ पर आपको बैक करना और यहाँ पर आपको क्लास लगानी है, जो क्लास आपकी डी वन है, ठीक है। तो डी वन पे आपको क्लिक करना है इस तरह से और इसमें एक पहले सबसे पहले मैं एक इसकी बॉर्डर लगा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बॉर्डर लगा देते हैं। बॉर्डर लगाने के बाद इसमें इसकी मैं मोटाई देता हूँ टू पिक्सल, ठीक है। और इसका कलर दे देता हूँ ग्रीन और इसकी जो आ, क्या बोलते हैं इसको सॉलिड दे देते हैं हम, स्टाइल जो है इसको कंट्रोल एस करके फाइल को सेव करके एक बार फिर से हम रिफ़्रेश करते हैं। यहाँ पर देखते हैं इस पर बॉर्डर आया है कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉर्डर आ चुका है। थोड़ा सा मैं इसको हल्का सा जूम आउट कर देता हूँ। अब इसको मैं यहाँ पर इसको लिखेंगे, इसमें इसकी विड्थ देते हैं। इसकी जो पूरे साइज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो इसकी पूरी साइज़ टोटल है ये हंड्रेड परसेंट है, मतलब कि टोटल सारी स्क्रीन की साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरह से इसको साइज़ को देते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसकी हाइट सपोज that मैं वन हंड्रेड फाइव हंड्रेड कर देता हूँ, ठीक है। तो विड्थ इसमें आपको क्या करना है, विड्थ आपको लिखना है फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड आपको पिक्सल लिखना है। और इसको मैं यहाँ पर रिफ़्रेश कर देता हूँ। अगर जैसे ही हम यहाँ पर रिफ़्रेश करते हैं आप देख सकते हैं फाइव हंड्रेड ये पिक्सल ले चुका है। अगर मैं वन थाउजेंड देता हूँ तो क्या ये पूरे स्क्रीन को कवर करेगा? तो ये चीज़ आपको माइंड में शायद क्लियर मैं कर देता हूँ कि यहाँ से इसको मैं फ़ाइल को सेव करने के बाद यहाँ पर रिफ़्रेश कर देता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर रिफ़्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसकी विड्थ है और ये वन थाउजेंड है, मतलब स्क्रीन की आपकी थर्टीन हंड्रेड के आसपास होगी। तो इस तरह से हम इसको स्क्रीन के ऊपर डिपेंड करता है कितना स्क्रीन है। मैं आपको इस पर थोड़ा सा चेंज करता हूँ। परसेंटेज में अगर हम इसको जब देते हैं तो अगर मैं इसको फिफ्टी परसेंट देता हूँ, ठीक है, इसको पिक्सल को हटाने के बाद यहाँ पर परसेंट लगाएंगे। अब देखते हैं क्या होता है। जब फिफ्टी परसेंट लगाते हैं तो बिल्कुल जो स्क्रीन की साइज़ उसका, उसका बिल्कुल आधा लेगा, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं हंड्रेड परसेंट करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कर दूँगा, परसेंटेज मतलब कि सारे स्क्रीन का जो परसेंटेज आता है उस स्क्रीन के हिसाब से वो कवर करेगा। आप देख सकते हैं ये परसेंटेज ले चुका है। और इसको मैं ट्वेंटी परसेंट करके दिखाता हूँ आपको, ट्वेंटी करके यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी करने के बाद इसको मैं रिफ़्रेश करके यहाँ से आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी परसेंट में एडजस्ट हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने डिव टैग लिया था, डिव टैग के अंदर ये सारी चीज़ें आप देख पा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं इसकी विड्थ क्या होती है। विड्थ हो जाएगी, इसके बाद हम हाइट देखेंगे तो कैसे हाइट को इसको लिखेंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर लिखना है हाइट। यहाँ पे हाइट लिखने के बाद इसके जो भी आप हाइट देना चाहते हैं, सपोज that मैं इसको फाइव हंड्रेड, थ्री हंड्रेड दे देता हूँ, ठीक है, थ्री हंड्रेड पिक्सल लिखने के बाद इसमें क्या करना है, आपको यहाँ पर आकर रिफ़्रेश करना है। इसमें आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड पर हो चुका है और इसकी साइज़ को मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, तो यहाँ से मैं इसको फिफ्टी परसेंट कर देता हूँ और अब देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर जो उसकी हाइट रहेगी सेम वो फिक्स रहेगी और फिफ्टी परसेंट पे ले रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ इसमें एक और चीज़ है, ये तो फिक्स साइज़ हो गई। इसके बाद अगर ये जो इसके कैरेक्टर्स हैं, जो भी इसमें वर्ड लिखे हैं, अगर इसकी साइज़ ज़्यादा होती है तो ये इसमें क्या होता है वो चीज़ आपको कंडीशन में दिखाना चाहता हूँ। इसमें क्या होगा, इसको आप इसको परसेंटेज में देख सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो हम लोग हाइट में इसको ले, इसको पिक्सल में ज़्यादातर लेते हैं। इसका एक रीज़न है जो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। तो इसमें आपको एक चीज़ देख सकते हैं, जैसे कि मैंने जो ये डिव टैग लिया था इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इसको कॉपी करके इसको मैं यहीं पर पेस्ट कर देता हूँ दोबारा से। काफ़ी टाइम मैं इसको पेस्ट कर दिया है और इसके बाद सेव करने के बाद यहाँ पर रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ वर्ड्स इसके बाहर जा चुके हैं। एक बार मैं उसको और आ, कंट्रोल वी कर देता हूँ। तो इसको सेव करने के बाद अब देखिए ये चीज़ आप नीचे आपने ख्याल किया होगा, ये देखा आप देख रहे हैं जो ड्यू है वो तो फिक्स है, इसका जो बॉर्डर है वो फिक्स रहेगा, लेकिन जो इसके वर्ड्स हैं वो नीचे जा रहा है जो, लेकिन बस इसकी जो हाइट है, जो इसकी विड्थ है वो चेंज हो रही है, लेकिन हाइट चेंज नहीं हो रही है। तो इसमें हमें कैसे चेंज करेंगे, ये ओवरफ्लो हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो बाकी आप बस इतना ही समझ लें इस वीडियो में कि कैसे हम हाइट और विड्थ लगाते हैं। तो ये चीज़ें आपने यहाँ पर देखी है। तो अगली वीडियो हम देखेंगे कैसे इसको ओवरफ्लो होता है, ये सारी चीज़ें कंट्रोल करें। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, अगर आपने अभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी आने वाली नोटिफिकेशन में आपको वीडियो हो रही है वो मिलती रहे। Thank you so much for watching video.